तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle में। और अभी हम पढ़ रहे हैं चार्टर अधिनियम के बारे में। तो चार्टर अधिनियम की बात करें तो इसकी शुरुआत 1793 से की गई थी और कुल चार चार्टर अधिनियम बने थे। और चार्टर अधिनियम बनाने का ब्रिटिश सांसदों का मुख्य उद्देश्य ये था कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि व्यापार में काफ़ी ज़्यादा लाभ कमा रही थी, तो इस लाभ पर उन सांसदों का भी नज़र था। इसके लिए वो चाह रहे थे कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को, जो कि शासन भी कर रही थी भारत पर, उसको शासन न करने दिया जाकर बल्कि सिर्फ वो व्यापार का कार्य करे या फिर अगर शासन करे तो हमारे हिसाब से कार्य करे। इसके लिए यानी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों पर हस्तक्षेप करने के लिए चार्टर अधिनियम लागू किया गया था। और इन चार्टर अधिनियम की विशेषता सबसे बड़ी ये थी कि हर 20 वर्षों के बाद इनको पुनरावलोकित करना था। और इसका वजह ये था कि 20 वर्षों में जो भी होता है विकास, उसी हिसाब से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया में प्रशासनिक सुधार किया जा सके। तो इसके तहत ब्रिटिश सांसदों ने सबसे पहला चार्टर अधिनियम 1793 ईस्वी में पारित किया। तो इस पहले charter act में ये बत, ये कहा गया कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार करने का समय 20 वर्ष और बढ़ा दिया जाता है। और पहले चार्टर अधिनियम में भी यही कहा, ये कहा गया, ये घोषणा किया गया कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के जो सदस्य हैं उनका वेतन भारतीय संसाधनों के द्वारा दिया जाएगा और इस अधिनियम के प्रावधानों का पुनरावलोकन 20 वर्ष के पश्चात किया जाएगा। इसके अलावा जो मुख्य सेनापति के गवर्नर थे, तो मुख्य सेनापति के गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद के पदेन सदस्य होने का जो अधिकार था वो समाप्त कर दिया गया। इसके अलावा कंपनी के जो कर्मचारी थे उनको उपहार लेने से प्रतिबंधित कर दिया गया पहले चार्टर अधिनियम से। अब बात करते हैं इसके 20 वर्ष बाद जो दूसरा चार्टर अधिनियम बना 1813 ईस्वी में, उसकी बात करें तो दूसरे चार्टर अधिनियम 1813 के तहत ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार समाप्त कर दिया जाता है। उसका वजह ये रहता है कि उस समय हिटलर जो कि महाद्वीपीय व्यवस्था लागू कर देता है, सॉरी हिटलर बोलता हूँ, नेपोलियन, जो कि उस समय महाद्वीपीय व्यवस्था लागू कर देता है जिससे ब्रिटेन के लोग कहीं और व्यापार नहीं कर पाते, तो वो चाहते हैं कि वो भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के तरह ही व्यापार करें। इसके लिए वो लोग मांग करते हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के साथ व्यापार के एक अधिकार को ख़त्म किया जाए, तो ख़त्म कर दिया जाता है। लेकिन चीन और चाय, मतलब चीन के साथ व्यापार और चाय के व्यापार पर एकाधिकार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का बना रहा। इसके अलावा जितने भी अंग्रेज व्यापारी थे उनको भारत से व्यापार करने की छूट दे दी गई और ईसाई धर्म प्रचारकों को आज्ञा प्राप्त करके भारत में धर्म प्रचार के लिए आने जाने की सुविधा प्राप्त हो गई। और कंपनी की आय से भारतीयों के शिक्षा भारतीयों के शिक्षा के विकास के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए व्यय करने की व्यवस्था की गई द्वितीय चार्टर अधिनियम के तहत। इसी के साथ साथ द्वितीय चार्टर अधिनियम में ही ब्रिटिश व्यापारियों और इंजीनियरों को भारत आने और यहाँ बसने की अनुमति प्रदान कर दी गई, लेकिन उसके लिए आवश्यक ये कर दिया गया कि जो संचालक मंडल थे या नियंत्रण बोर्ड था उनसे लाइसेंस लेना आवश्यक था। द्वितीय चार्टर अधिनियम 1813 के समय ये ये घोषणा की गई थी। इसके ठीक 20 वर्ष बाद तीसरा charter act 1833 लाया गया और इस चार्टर अधिनियम के द्वारा फिर से कंपनी के जो अधिकार है उसको 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया और बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। और यानी कि भारत में प्रशासनिक एका प्रकाश सॉरी प्रशासनिक एकीकरण का सिद्धांत तृतीय चार्टर अधिनियम से ही लाया गया। और इसमें जो तीसरा चार्टर अधिनियम 1833 था, इसमें अन्य जो सुधार किए गए उसकी बात करें तो चाय का व्यापार और जो चीन के साथ व्यापार करने संबंधी जो कंपनी का एक अधिकार था उसको पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। और जो अंग्रेज या ब्रिटिश व्यापारी बिना अनुमति पत्र के ही भारत आने रहने की आज्ञा दे दी गई और वे भारत में अपनी ज़मीन खरीद सकते थे। इसके अलावा गवर्नर जनरल की परिषद में एक चौथा सदस्य विधि विशेषज्ञ के रूप में बढ़ा दिया गया और मैकाले पहला विधि विशेषज्ञ था। साथ ही साथ भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए विधि आयोग की स्थापना की गई और दास प्रथा को समाप्त करने की घोषणा की गई और इसी तारतम्य में अठारह ईस्वी में दास प्रथा का देश से उन्मूलन कर दिया गया था। अब बात करते हैं अगले और अंतिम charter act की, जो कि अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लाया गया था।
तो चौथे चार्टर अधिनियम यानी कि अठारह सौ तिरपन ईस्वी का चार्टर अधिनियम जो बना, उसमें ये कहा गया था कि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको भारतीय प्रदेशों को जब तक संसद न चाहे तब तक के लिए अपने अधीन रखने की अनुमति दे दी गई। यानी कि ये स्पष्ट कर दिया गया कि यदि संसद चाहे तो वह कंपनी से प्रशासन को अपने हाथों में ले सकती है। इसके अलावा ये भी तय किया गया था कि नियंत्रण बोर्ड के जो कर्मचारी हैं उनका वेतन सरकार निश्चित करेगी, लेकिन उनका भुगतान कंपनी करेगी। और जो डायरेक्टर थे कंपनी के बोर्ड के, उनकी संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई। और इसमें इन 18 में से 6 सदस्य जो होते थे वो क्राउन के द्वारा या सम्राट के द्वारा मनोनीत किए जा किए जाने थे। इसके अलावा बंगाल के लिए अलग से लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई और जो विधि सदस्य होते थे उनको गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद का पूर्ण सदस्य बना दिया गया। तो ये था चार्टर अधिनियम के बारे में संक्षिप्त जानकारी। जय हिंद।